RentOk के इस फीचर के बाद अब अब आप अपने स्टाफ का मनी सेक्शन पर एक्सेस कंट्रोल कर सकते हैं कि आप अपने स्टाफ को क्या क्या चीज़ों का एक्सेस देना चाहते हैं। अब उसका कंट्रोल आपके हाथ में है। आपको करना क्या है, पीपल सेगमेंट में जाना है, टीम सेगमेंट पर आ जाना है। यहाँ पर जिस भी स्टाफ का एक्सेस कंट्रोल करना है उस स्टाफ के कार्ड पर क्लिक करना है। क्लिक करते हुए स्टाफ का पर्सनल डिटेल खुल जाएंगी। ऊपर साइड में प्रॉपर्टी एक्सेस दिख रहा होगा, प्रॉपर्टी एक्सेस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर जिस भी प्रॉपर्टी का आपको उसका एक्सेस कंट्रोल करना है उस प्रॉपर्टी के कार्ड पर देखिए नीचे व्यू ऐप एक्सेस का बटन दिख रहा है, वहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपके सामने ये एक्सेस कंट्रोल खुल जाएगा। यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि आप उनको एडिट ड्यू कलेक्शन, जैसे यहाँ नीचे देखिए ये मैं बटन दबा रहा हूँ, तो एडिट ड्यू कलेक्शन का आपको उनको एक्सेस देना है तो आप एक्सेस दे सकते हैं, हटा सकते हैं। ऐड, व्यू, एडिट और डिलीट एक्सपेंस वगैरह जो भी है वो ऐड करने का, व्यू करने का, एडिट करने का देना एक्सेस देना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। व्यू ड्यूज़, ड्यूज़ को देखने का, कलेक्शन को देखने का, रिमाइंडर्स को सेंड करने का एक्सेस आप उनको देना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए ऐसे और ड्यूज़ और कलेक्शन डिलीट करने का एक्सेस देना चाहते हैं, अगर कोई स्टाफ डिलीट कर सकता है या नहीं कर सकता उसका एक्सेस आप यहाँ से दे सकते हैं। इसको सेव चेंजेस कर दीजिए और आप उसका एक्सेस कंट्रोल पूरा का पूरा यहाँ से कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।